असलाम अलेकूम कैसे हैं आप मीट करती हूँ आप सब ख्यारेंसे होंगे और अला के फजलों के हमसे मैं भी बिल्कुल टिक्टाक हूँ मेरे पीछे आप देख ले मुख समाल बहुती कुछ पार और प्यारा सा बना हुआ है यह बक्रियां पीछे पी रही है कुछ खा रही हो होंगी पते वगयर मैंने तो सोचा था नहीं देना ढारो घ्क यह्याओ किर देखें कितना ऑभुपार के का aqora था और वो जो है ना अब दूल्लानी फाड दिया ये लो जैसको जघ्मवारा पार। से जाए अगर मेरे हाद से भट गी आना तो यह बहुत रोएगा बहुत जै juicy क्या कर रही है जूया जह हुरा इधर बैठ कर खेल रही है चीज का रही है कुछ खा रही हो गई तो यह देखें जी मोसम मोसम बहुत ही बनाइने हैं।। और गोबि। रोटी बनाने वाली आपड़ॉल्ला विज है। मैंने वह दूद लेने क्युंकि अब कीजिया बहुत ज्यादानafaramaya मैंने का बारेश है होटाइन आंदी रेसाचमी है तो लिए इस हीना टाइम से आफ़ा पर मैंने ने बना लिए है, Ty liking हुआ हैं तक बहुत मझे की होते हैं मुझे बहुत मझे की लगते है ब्ली करें यहां यह वाले अभी जहना पक्ता हुए हैं और यह वाले जहना करका फिर अश्राटर होचुको है और अफील अब्दुल्ला आ गया है दूद ले mega 묻 लेकर तो अबी जहां फट ने मुठू जपसना मेरे साथ ना मिडहा हैसाky avere के साथ यह जो जो है लेकर आगे हैं तो दूर को बालने के लिए रखते हैं जो हैना हमने अब्ल स्वाई में पता नहीं होगी के नहीं होगी यह देखे कितिना बाध लागे हैं कि वज़ा से जाना बिजली वालों को भी तो मुक्र होना चाहिए ना कि लाइट ओफ कर देते हैं यह इंटर जाना मैं अभी यूनिफार्म अब्दॉल्ला का प्रैस कर रही हूं और एक सूट जोया का प्रैस करूंगी क्योंकि सुबा की टाइम कोई पता ने लाइट ओफ हो क अब्दॉल्ला का यूनिफार्म मैं प्रैस कर लिया अब जोया का सूट प्रैस कर रही हूं और यह देखे जी यह दाग जो है ना इन्होंने नेल पालश के लगाई हुए है और बहुत कोशिश की लेकिन उत्री नहीं है इतने पके निशान पड़ गए हैं बच्चे बहुत ज्यादा काम खराब करते हैं एक तो मेरी सारी चीज़ें इनना मेक अप की सारी चीज़ें निकाल निकाल कि ना इससे खराब कर देते हैं अभी दूद की तरह भी जाना है क्योंकि दूद हमारा जोया ना उबल ना जाए तो कपड़ी में परस कर लिया यह देखे जी बारष बिश्यूर होगयी है लग की हलकी हलकी से जहाइना बारष आना स्टार्ट होगया और माशाला से हलकी हलकी जहाइना साथ में हवा बी चल रही है इतना प्यारा मौसम है ना बहुत मज़े का मौसम है इस मौसम में जो है ना पकोड़े हो जाए ना तो क्या ही बात है बहुत ही मज़े का जो है ना मौसम भी बन जाता है साथ में पकोड़े खाये जाए हो साथ में चाये हो तो और भी ज्यादा मौसम अच्छा बन जाता है तो बहुत ही अच्छे टाइम पे जो है ना मैं दूद के पास आ गई हूं कि दूद को उबाला आने ही वाला था तो यह देखे जी अभी दूद उबलेगा तो हम जल्दी से रोटी बना लेंगे किनके मौसम बहुत ही ज्यादा खराब हो गया है साथ में हवा और हमारा जो किचेन इना खुलम खुला हैत्मे जो यह डिख जलती है तो हवा से जाय आग भी बुच जाती है इतनी जल्दी जह ना वह रोटी नी बनती भी फिर थेखे मसला बनता है बहुत ज्यादा फिर खाने अफकाने में अब क्यूंकि बहुत सारे काम भी बाकी है फिर बच्चों ने चाये भी मांगने लग जाना है लोटी बना कर फिर हम जाये बनाएंगे यह देखे खेरना स्टार्ट हो गए है अब जाओगे अब्दुल्ला कि जाओगे बहुत और अब्दुल्ला तो बहुत ज्यादा ही शरा आती है यह मैंने चुला बंद कर दिया है दूद को बाला आ गया है यह देखे कहां तर वैसे बेशक घंटा दूद के पास बैठेट होना इसको बाला नहीं आएगा दो मिन्ट के लिए उटकर जाए ना यह सब के साथ होता है दो मिन्ट के लिए कहीं भी जाए ना तो उसी वकत दूद को बाला आ जाएगा यह सो फिस्त बाग ठीक है मेरी तवाज़ा है हमारा गरम हो गया है यह मैंने अब इसके उपर जह है रोटी डाल दिया और बच्चे बहुत ज्यादा सची में क्यूंके बारश है अभी हृलक की नहीं है इतनी ह हल्की हल्की सी आ रही है और बच्चे जो हमारे उप्र हो गयी है और अभी देखती है क्या होता है कभ आईगी तो यह ना मैंने इसी वज़ा से जूनी फार्म भी इनके प्रेस कर लिए क्योंकि इनका पता कोई भी नहीं होता बेशक सुबा के टाइम भी ना हो लाई तो टाइम से जूनी फार्म में प्रेस करके रख लेती है रोटियं जो है हमारी पकर त्यार हो गी है रोटिये जो हमने बना लिया और बारश भी आ स्टार्ट हो गए तेज हो गह वारश और साथ मिल Нा हलकी हलकी सी बारश भी हो रही है, तो हमारा जे छोटा सा oops लोग ये बारश में और ये साथ में हर्यालिश देखने का कैसा लगा है आपको मेरी वीडियो को शेयर चुरूर किया करें लाइक मेंट चुरूर किया करें अलाफिए